कहते हैं कि हर बार जो चीज आपके सामने है वो सच नहीं हो सकती और इसी छुपी हुई चीजों को सामने लाने के लिए हम अपना शो लेकर आते हैं। पिछले कुछ दिनों से हड़कंप मचा हुआ था, जहां पर यह खबर सामने आई कि दिल्ली की एक महिला के साथ ghaziabad में ठीक निर्भया जैसा कांड हुआ। उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड तक डाल दी गई, जिसके बाद पूरे पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। सवाल ये उठने लगा कि क्या गाजियाबाद पुलिस एक महिला की सुरक्षा करने में इस कदर अक्षम है कि निर्भया जैसा कांड एक बार फिर से हो जाता है। लेकिन अब जो उस खबर की सच्चाई निकलकर सामने आई है वो आपके होश उड़ा देगी। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका UP Tak में। मैं हूं आपके साथ गौरांशी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम the big crime story. The big crime story में कहानी आज दिल्ली और ghaziabad की, जहां पर दिल्ली की एक महिला ghaziabad आती है अपने भाई के बर्थडे पर। फिर उसके भाई के मुताबिक वो उसे अपनी बहन को ऑटो में बिठाता है और उसके बाद में उसे पता चलता है कि उसकी बहन निकली तो लेकिन पहुंची नहीं। असल में पूरा मामला क्या होता है, जब उसके पास सूचना मिलती है लगभग सुबह तीन बजे अगले दिन कि उसकी बहन जो है वो एक बोरे में पड़ी मिली है, उसके हाथ पैर बंधे हुए हैं, भाई के होश फाख्ता हो जाते हैं। वो दौड़ता है, पुलिस तक ये पूरा मामला पहुंचता है और यहाँ पर पांच लोगों के ऊपर आरोप लगता है, पांचों मुसलमान होते हैं। तो ऐसे में सवाल यहाँ पर ये भी उठने लगते हैं, तरह तरह के प्रदर्शन होते हैं कि हिंदू जो महिलाएं हैं वो सुरक्षित नहीं है, ऐसी तमाम चीजें सामने आती हैं। लेकिन अब पुलिस की तरफ से जो बातें सामने आई हैं वो चौंका देने वाली है। पुलिस की तरफ से बाकायदा इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और UP Tak की टीम यहां पर एसएसपी के पास भी पहुंची जानने के लिए कि आखिर मामले की सच्चाई क्या थी। तब पता चलता है पुलिस की तरफ से जो बताया जाता है कि महिला ने अपने तीन साथियों के साथ मिलकर खुद ये साजिश रची थी ताकि जिनके ऊपर वो आरोप लगा रही है उनसे उनका, अ, जो महिला है उसका प्रॉपर्टी का कुछ विवाद था, ऐसे में वो लोग जेल चले जाएं और आराम से प्रॉपर्टी पर कब्जा किया जा सके। ghaziabad के नंदग्राम थाना क्षेत्र में बीते दिनों मीडिया की सुर्खियां बने गैंगरेप की घटना के मामले में गाजियाबाद पुलिस ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। घटना की जानकारी दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने ट्विटर के जरिए दी और गाजियाबाद एसएसपी को नोटिस भेजने की बात कही थी, जिसके बाद गाजियाबाद पुलिस की कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान उठने लगे थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर गाजियाबाद पुलिस ने घटना में जो खुलासा किया वो चौंकाने वाला है। गाजियाबाद पुलिस के मुताबिक महिला के जानकार आजाद नाम के शख्स ने महिला के साथ चल रहे एक प्रॉपर्टी विवाद के आरोपियों को फंसाने के लिए ये सनसनीखेज और फर्जी कहानी रची थी। पुलिस ने महिला की जानकार और साजिशकर्ता आजाद और उसके साथी गौरव और अफजल यानी कि कुल तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। साजिश रचने में इस्तेमाल ऑल्टो कार को भी गाजियाबाद पुलिस ने बरामद कर लिया है। मेरठ रेंज के आईजी प्रवीण कुमार ने प्रेस वार्ता करके इस घटना का पूरा खुलासा किया था। पुलिस का माथा तभी ठनक गया था जब महिला के यहां पर बलात्कार की जानकारी मिलती है, उसके बाद में उसे जिला अस्पताल ले जाया जाता है, जहां पर वो मेडिकल कराने से इनकार कर देती है, जिसके बाद उसे मेरठ रेफर किया जाता है, लेकिन वो वहां भी मेडिकल कराने से इनकार कर देती है। वो कहती है कि वो अपना मेडिकल कराएगी तो सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के जीटीबी अस्पताल में। जिसके बाद में अब मामला जो है वो सामने आ रहा है। हालांकि पुलिस उसे वहां पर इलाज के लिए लेके भी गई, लेकिन अब जो मामला इन तमाम दावों के बाद सामने आया है वो ये है कि महिला ने जीटीबी अस्पताल में पहले नर्स के तौर पर काम किया है और वहीं सामने एक लैब में वो इस वक्त कार्यरत है।
गाजियाबाद के जिला अस्पताल में महिला को जब ले जाया गया तो महिला ने वहाँ मेडिकल कराने से मना कर दिया, जिसके बाद महिला को मेरठ मेडिकल के लिए रेफर किए जाने की बात डॉक्टर ने कही, लेकिन महिला ने इसका भी विरोध किया और खुद को दिल्ली के जीटीबी अस्पताल रेफर करने के लिए कहा, जिसके बाद महिला का पुलिस की तरफ से इलाज करवाया गया। इस पूरे मामले में पुलिस को जांच के दौरान पता चला कि महिला के एक जानकार आजाद नामक शख्स का मोबाइल भी घटना के बाद से बन जा रहा है, जिसके बाद पुलिस आजाद तक पहुँची। आजाद ने पकड़े जाने के बाद स्वीकार किया कि महिला का आरोपियों के साथ प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा है और साजिश के तहत उसने साजिश रची ताकि आरोपी जेल चले जाएँ। आरोपी आजाद ने अपने जानकार गौरव की ऑल्टो कार का इस्तेमाल इस घटना में महिला को लाने और ले जाने के लिए किया। गाजियाबाद पुलिस ने साजिशकर्ता आजाद, उसके साथी गौरव और अफजल को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार गौरव की अल्टो कार महिला को घटनास्थल तक लाने और ले जाने में इस्तेमाल की गई, जबकि अफजल आजाद के साथ साजिश में शामिल रहा। पुलिस को गिरफ्तार आजाद के मोबाइल में कई फर्जी आधार कार्ड भी मिले हैं। ऐसा नहीं है कि आजाद ने इस प्लानिंग एंड प्लॉटिंग में कोई भी कसर छोड़ी हो। जब उसकी व्हाट्सएप चैट को चेक किया गया तो यह भी पता चला कि यह घटना मीडिया की सुर्खियाँ बन जाए, इसके लिए उसने तमाम लोगों को यह खबर भेजी और उसके बाद में कहा गया कि इस खबर को ज्यादा से ज्यादा फैलाओ, यानी कि उसके मुताबिक इस केस को जितना बड़ा बनाया जाए उतनी जल्दी उसको फायदा होगा। पूरे मामले पर हमारे सहयोगी मयंक गौड़ भी पुलिस के पास पहुँचे और एसएसपी मुनिराज का क्या कुछ कहना है पहले आप वो सुन लीजिए।
जनपद गाजियाबाद में थाना नंदग्राम में सत्रह बटा अठारह का सुबह पुलिस के एक सौ बारह के मध्य में सूचना मिली थी। एक महिला वहाँ पे संदिग्ध हालत में पड़ी है। उस तुरंत मौके पर पुलिस एक सौ बारह पहुँची और उसके बाद लोकल पुलिस पे वहाँ से पुलिस उनका तुरंत तत्काल हॉस्पिटल एमएमजी भेजा था। वहाँ पे वो महिला ने वहाँ पे जो वहाँ जो महिला डॉक्टर मौजूद थी, फिर भी उन्होंने डॉक्टरी करने के लिए इनकार कर दिया। हमको तुरंत I R centre refer करिए, इस उन्होंने रिक्वेस्ट किया। फिर भी डॉक्टर साहब ने बार बार उन्होंने बताया, आप यहाँ पे एक बार पहले प्रथम जाँच तो करना दो। नहीं, उन्होंने तुरंत कहा, फिर भी उन्होंने उसके बाद उन्होंने मेरठ मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर किया था और बाद में नहीं, हम अपना सुविधा के अनुसार हम जाएँगे दिल्ली, हम वहाँ पे अपना हॉस्पिटल में जाके इलाज करेंगे। उसके बाद वहाँ जाने के बाद वहाँ से उनको मेडिकल लीगल रिपोर्ट मिली थी। उस मेडिकल लीगल रिपोर्ट में जो इन जो महिला ने बताए थे उस आरोप में उनका वहाँ पे तो प्राइवेट पार्ट्स में कोई इंटरनल इंजरीज हो और एक्सटर्नल इंजरीज हो कोई दिखा नहीं पड़ी, वो लिखा था। उसके साथ कुछ फॉरेन ऑब्जेक्ट्स के बारे में उन्होंने लिखा था और उसका जो फॉरेन ऑब्जेक्ट्स है और बाकी स्लाइड्स वगैरह हमने फोरेंसिक लेबोरेटरी भेज दिया था और उसके बाद पुलिस घटना का पूरा वेरीफाई कराया और उस महिला का जो दिल्ली में कहाँ रहती थी वहाँ पे कुछ लोग के साथ इनका प्रॉपर्टी डिस्प्यूट जारी थी। उसने पहले से उन्होंने पाँच लोग जानना वाला का नाम लिया था अपना विरोधी लोग का, जो उनका सिविल में डिस्प्यूट चल रहा था, सिविल कोर्ट में वाद चल रहा था, उनका नाम लिया था हम लोग। और उसके बाद सबका हम लोगों ने टेक्निकल एविडेंस कलेक्ट किया, उन लोगों का सब कहाँ रहता था, क्या है और उनके पास मोबाइल नंबर क्या है, उसका लोकेशन क्या है, सबका हमने छानबीन किया। छानबीन में हम लोग की प्राथमिकता उन लोग का सबका लोकेशन अपना अपना घर पे आया और घटनास्थल से कोई भी डाउटफुल चीज़ दिखाने पर उन लोग मुलजिम लोग का, फिर भी हमने सभी चारों तरफ उन लोगों की हिरासत में लिया था, उनका परिवार का सबका हिरासत में लिया है, हम लोगों ने इंट्रोगेशन किया घटना के तो उन लोग कहाँ था, क्या कर रहा था। उसी के साथ साथ हम लोगों ने बाकी जनपद में हर जगह से जो एविडेंसेस है वो सब वेरीफाई कराया और सीसीटीवी फुटेजेस का सभी का यहाँ से दिल्ली तक और महिला जो जो बताया उसके अनुसार हमने सीसीटीवी फुटेजेस वगैरह सब चेक किया और उसके साथ हमारा मोबाइल्स का टेक्निकल डिटेल्स का सबका डिटेल्स का भी हम लोग कॉल डिटेल्स वगैरह सब चीज़ चेक कराया और उसमें एक संदिग्ध दिखाई पड़ा है जो महिला का एक दोस्त था, पहले से उनका जान जानना वाला था, एक आज़ाद आज़ाद एक व्यक्ति था। आ, उनका मोबाइल में कुछ संदिग्ध हमको मिला है। उनका मोबाइल के डिटेल मोबाइल का उन्हें सर्च किया, उसने कुछ फोटोज़ और प्लस कुछ मैसेजेस वगैरह और उनका व्हाट्सएप के माध्यम से कई लोग को भेज के रखा है। जिसने ये घटना होती है तुरंत उन्होंने कुछ लोग को पेटीएम पे पैसा भी ट्रांसफर किया, उसके बाद कुछ मैसेज बने कि इसको वायरल करा दो इस तरह चीज़। उसके बाद हम लोग को उस आदमी के ऊपर डाउट लगा है और उसी के डिटेल्स का उनका लोकेशन वगैरह सब ट्रैक किया, उसी में हमको आगे कड़ी मिला और उसके बाद <clears throat> वो आदमी से लोग सबका जब पूछताछ करने से उन्होंने सबसे पहले कबूला। हाँ, हम लोगों ने एक षड्यंत्र कराया था जो वहाँ पे जो प्रॉपर्टी में विवाद चल रहा है उनको ऊपर मुकदमा लिख जाएंगे, लोग जेल चलेंगे, उसके बाद प्रॉपर्टी हमको मिल जाएगी, वो सोच के हम लोगों ने इस तरह का कराया। और साथ साथ पहले भी हम लोग वहाँ पे दिल्ली में भी कोशिश की, वहाँ कुछ नहीं हो पाया, इसलिए ghaziabad में इस तरह करके हम लोग करेंगे, क्यों वो महिला ghaziabad में उनका भाई का ghaziabad में रहता थी, इसलिए वहाँ पे उनका ghaziabad का आया था। उसके बाद उस तरह कराने के लिए उन्होंने प्लान था और आज़ाद और ये महिला ने पहले प्लान कराया था। यहाँ उनका भाई का बर्थडे पार्टी होने के बाद यहाँ से ऑटो से निकली थी महिला, जाके अपने आप उनका अपना घर पर बैठ गया था दो दिन। और उसके बाद दूसरा दिन और आज़ाद और ये महिला और आज़ाद का दो दोस्त वहाँ से <clears throat> और उनका दो दोस्त गौरव और अफसल, जो तीनों लोगों ने महिला का एक ले आया कि घटनास्थल पर छोड़ दिया था। वहाँ पे आज़ाद और इन लोगों ने अफसल ने वो उनका बोरा में भरा के बैठा थे। उसके बाद रोड पे जो जाना आना वाला उनसे एक सौ बारह का फोन करा के इस तरह घटना के दिखा दिया था।
रेप कोई एक छोटा सा शब्द नहीं है जिसे आपने कहा और इसका मतलब खत्म हो गया। रेप एक ऐसा दर्दनाक कांड है जो किसी महिला की पूरी जिंदगी तबाह करके रख देता है। न जाने कितनी महिलाओं की जिंदगी इस रेप के चलते तबाह हो गई। लेकिन अगर किसी महिला की तरफ से इसका गलत इस्तेमाल किया जाता है तो उससे भी बड़ा कोई crime नहीं है। ये भी crime की एक बहुत बड़ी श्रेणी है। फिलहाल पुलिस का यही कहना है कि पुलिस महिला को भी इस मामले में जवाब तलब जरूर करेगी, गिरफ्तार करेगी। अ, अभी महिला का इलाज जीटीबी अस्पताल में चल रहा है। जैसे कोई अपडेट होगा the big crime story में आपको इसका अपडेट हम जरूर देंगे। नमस्कार।